हेलो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं Codeforces round seven forty eight division three का problem he that is Gardener and tree. Problem में क्या है, अ ट्री, पहले ट्री की डेफिनेशन दी है, a tree is an undirected connected graph in which there is no cycles. This and फिर uh, ये जो problem is about non rooted trees. A leaf और ये लीफ की डेफिनेशन है, leaf of a tree is a vertex that is connected to at most one vertex. तो प्रॉब्लम स्टार्ट करने के लिए मैं आपको ये भी बताना चाहता हूँ कि अगर आपने अब तक ट्री या ग्राफ नहीं पढ़ा है तो एक बार रिकमेंडेशन है, एक बार आप जाके जरूर पढ़ो एंड उसका बेसिक नॉलेज जरूर ले लो, ठीक है। क्योंकि अगर देखो, अगर आज के कॉन्टेक्स्ट में आपने ये प्रॉब्लम अटेम्प्ट नहीं अटेम्प्ट नहीं किया ये सोचकर कि ये प्रॉब्लम ट्री या ग्राफ का है, तो आपसे ये मीन्स ये मौका आया है आपको ट्री एंड ग्राफ पढ़ने का, तो आप जाके उनको पढ़ लो करके, ताकि नेक्स्ट टाइम आप अगर अगर आपको ट्री या ग्राफ से रिलेटेड प्रॉब्लम मिले तो आप उनको सॉल्व कर लो। क्योंकि मेनली ट्री एंड ग्राफ के प्रॉब्लम स्टैंडर्ड एल्गोरिथम्स के ऊपर बेस्ड रहते हैं, तो अगर आपने इस बार पढ़ लोगे तो नेक्स्ट टाइम आपसे सॉल्व करने के बाद आपको कॉन्फिडेंस बढ़ेगा, ठीक है। तो अगर आपने ये प्रॉब्लम नहीं, अगर ट्री एंड ग्राफ नहीं पढ़ा तो आप जरूर जाके उसे पढ़ लीजिए, ठीक है। तो ये हमारे पास ट्री गिवन है, और लीफ की डेफिनेशन है, और एक Gardener है विटेलिटी, वो क्या है मीन्स उसने ट्री ग्रो किया है विद एन वर्टिसेस। Now वो उसने ट्री को काटने का डिसाइड किया, तो क्या करेगा वन ऑपरेशन में वो मीन्स uh, जितने भी लीव्स होंगे उनको रिमूव कर देगा, वो उसका एक ऑपरेशन होगा करके, ठीक है। तो मीन्स जैसे कि देखिए ये हमारे पास एक ट्री है, तो एक ऑपरेशन में अगर वो सारे लीफ नोड को रिमूव करेगा तो क्या होगा, देखो fourteen, eleven, twelve, five, six, nine, ten, ये सब के सब लीफ नोड है। क्यों? क्योंकि that is connected to at most one vertex, वो एक ही वर्टेक्स से कनेक्टेड है। देखो फोर्टीन थर्टीन से कनेक्टेड है, इलेवन थ्री से कनेक्टेड, ट्वेल्व भी थ्री से कनेक्टेड है, फाइव फोर से कनेक्टेड है। लेकिन देखो थ्री यहाँ पे लीफ नोड नहीं है, क्योंकि थ्री देखो थ्री टू से भी कनेक्टेड है, इलेवन से भी कनेक्टेड है, ट्वेल्व से भी कनेक्टेड है, तो, तो थ्री के कितने तीन कनेक्शन है, बाकी सबके वन कनेक्शन है, तो वो लीफ नोड है, ठीक है। तो मीन्स अगर आप सारे सबको लीफ नोड को हटा दोगे तो देखो ये ट्री आपके पास बच जाएगा, ठीक है। तो मीन्स और ये आपको कुछ स्पेशल केसेस दिए हैं कि अगर अगर आपके पास एम्प्टी ट्री है तो आ, आप उस पर ऑपरेशन परफॉर्म करोगे तो कुछ चेंज नहीं होगा। अगर आपके पास खाली एक ही वर्टेक्स है तो अगर आप ऑपरेशन परफॉर्म करोगे तो वो ही लीफ नोड ट्रीट होगा और वो वर्टेक्स रिमूव हो जाएगा। ये थर्ड एक्सेप्शन दिया कि अगर आपके पास टू टू वर्टिसेस है तो अगर आप इस पर एक ऑपरेशन परफॉर्म करोगे तो दोनों के दोनों वर्टिसेस रिमूव हो जाएंगे, ठीक है। तो अब विटेली ने क्या किया के ऑपरेशन परफॉर्म किए सीक्वेंस में, अब उसे बताना है कि कितने वर्टिसेस रिमेन होंगे करके, ठीक है। तो अपन इसके अप्रोच देखते हैं कि इसे अपन कैसे कैसे सॉल्व करना है, क्योंकि ये जो प्रॉब्लम है ये स्टैंडर्ड लेवल ऑर्डर ट्रेवर्सल है ट्री का या फिर ग्राफ का स्टैंडर्ड लेवल ऑर्डर ट्रेवर्सल। तो इस प्रॉब्लम में ज़्यादा कुछ नहीं है, बस आपको ट्री या ग्राफ का नॉलेज होना चाहिए and standard level order traversal आना चाहिए, ठीक है। अब देखिए ये आपके ट्री है और आपको बोला गया कि k is equal to one operation आपको परफॉर्म करने हैं, तो आप क्या करोगे, यहाँ पे जितने भी लीफ नोड्स हैं देखो fourteen, eleven, twelve, five, six, nine, ten, इन सबको आप रिमूव कर दो। क्यों? क्योंकि देखो इन सब के एटमोस्ट वन कनेक्शन है। थर्टीन से जो हमारे जो जैसे देखो ये हमारा ट्वेल्व है, खाली थ्री से कनेक्टेड है, फाइव है ये फोर से कनेक्टेड है, इनके सिंगल सिंगल ही कनेक्शन। देखो थ्री लीफ नोड नहीं था क्योंकि देखो थ्री कितने से कनेक्टेड है, थ्री कनेक्शन से थ्री के, इसलिए थ्री लीफ नोड नहीं है। फोर भी देखो टू फाइव सिक्स तीन से कनेक्टेड, फोर भी लीफ नोड नहीं है। तो के is equal to one था, तो आपके अब के is equal to one आपने ऑपरेशन परफॉर्म किया तो आपके पास कितने रिमेनिंग नोड्स बचेंगे, अब आपके पास सेवन नोड्स बच जाएंगे, ठीक है। तो कितने आपका आंसर क्या हो जाएगा, सेवन। अगर इसी में अगर आपको बोला जाए कि के is equal to आपका वन नहीं, के is equal to आपका टू है, मीन्स टू है, तो ये एक ऑपरेशन आपने परफॉर्म कर लिया तो आपको एक और ऑपरेशन परफॉर्म करना है। अब आपके लीफ नोड कौन कौन है, अब आपके लीफ नोड देखो थर्टीन थ्री फोर एट, ये आपके लीफ नोड हो गए, तो ये सभी रिमूव हो जाएंगे, तो आपके पास कितना बचेगा, टू वन एंड सेवन। तो इस केस में आपका आंसर कितना हो जाएगा, इस केस में आपका आंसर हो जाएगा थ्री। कब हो जाएगा, अगर के is equal to to है तो आपका आंसर कितना हो जाएगा, थ्री। तो मीन्स इसको हमको करना क्या है, हमको स्टैंडर्ड लेवल ऑर्डर ट्रैवर्सल करेंगे। उसके लिए अपन क्या करेंगे, सबसे पहले अपन क्या करेंगे, जितने भी नोड्स हैं सबकी हम डिग्री निकालेंगे। देखो ये हमारा एग्जाम्पल है, फाइव नोड्स एंड टू ऑपरेशन आपको परफॉर्म करने हैं। तो देखो फाइव एंड वन के बीच का कनेक्शन है, थ्री एंड टू के बीच का कनेक्शन है, टू एंड वन के बीच का connection and five and four का बीच का कनेक्शन। सबसे पहले क्या करो, आप सबका कनेक्शन निकालो। कनेक्शन निकालना इंपॉर्टेंट क्यों है, क्योंकि जिसका भी कनेक्शन वन होगा वही आपका लीफ नोड होगा, इसलिए आपको कनेक्शन निकालना इंपॉर्टेंट है। तो देखो कनेक्शन निकालेंगे, देखो नोड नंबर वन के कनेक्शन कितने हैं, टू कनेक्शन है। देखो टू कनेक्शन है, क्यों, वन किससे, फाइव से भी कनेक्टेड है, टू से भी कनेक्शन। नोड नंबर वन के टू कनेक्शन है। नोड नंबर टू के कितने कनेक्शन है, इसके भी टू, क्योंकि ये वन एंड थ्री से कनेक्टेड है। नोड नंबर थ्री के कितने कनेक्शन है, वन, क्योंकि ये ओनली टू से कनेक्टेड है। नोड नंबर फोर के कनेक्शन कितने, वन, क्योंकि ये ओनली फाइव से कनेक्टेड है। नोड नंबर फाइव के कितने आ, कितने कनेक्शन है, टू, क्योंकि वन एंड फोर से कनेक्टेड है, ठीक है। अब देखो जिसके भी कनेक्शन वन है वो क्या है, वो आपका लीफ नोड है। तो जिसके भी कनेक्शन वन होंगे तो हम पहला ऑपरेशन परफॉर्म करेंगे और उन सबको हम क्या करेंगे, हम उन सबको क्यू में डाल देंगे। तो के is equal to जब आपका फर्स्ट ऑपरेशन आप परफॉर्म करोगे तो आप क्यू में कौन से नोड्स को डालोगे, जिस नोड का इन डिग्री मीन्स जिन लोग का कनेक्शन वन है। तो थ्री एंड फोर को आपने क्या किया, आपने आपकी क्यू में डाल दिया। साथ ही अगर आपने थ्री एंड फोर को क्यू में डाला तो मीन्स ये लीफ नोड थे, तो ये क्या इनका क्या इनको क्या कंसीडर किया जाए कि इसको आपने अपने स्ट्रक्चर से रिमूव कर दिया, ठीक है। तो थ्री एंड फोर को आ, हम क्या करेंगे, अपने स्ट्रक्चर से रिमूव कर देंगे। लेकिन उनको रिमूव करने के पहले अगर आपके पास ऑपरेशन रिमेनिंग है, क्योंकि देखो आपको दो ऑपरेशन परफॉर्म करने हैं ना, तो देखो जब थ्री एंड फोर रिमूव हो जाएंगे तो अभी देखो टॉप लेवल पे कौन थे, थ्री एंड फोर थे। जब ये हट जाएंगे तो देखो टॉप लेवल पे अब कौन आ जाएगा, आप टॉप लेवल पे टू एंड फाइव आ जाएंगे ना, क्योंकि देखो जब थ्री एंड फोर रिमूव हो गए तो आपका स्ट्रक्चर कुछ ऐसा दिखेगा, five one five and two. तो मीन्स अब के टाइम पे लीफ नोड कौन होंगे, फाइव एंड टू। तो इसीलिए अगर आपका ऑपरेशन रिमेनिंग है तो आप क्यू में से जिस भी एलिमेंट को निकालो ना, तो उससे जो भी डायरेक्टली कनेक्टेड नोड्स हैं उनकी उनकी कनेक्शन को आप रिड्यूस कर दो। देखो सबसे पहले क्यू में कौन था, थ्री, तो थ्री को आपने बाहर निकाला, तो थ्री से देखो डायरेक्टली कनेक्टेड नोड नोड कौन था, टू, तो टू के कनेक्शन कितने थे इनिशियली, टू थे, क्योंकि वन एंड थ्री से कनेक्टेड कनेक्टेड था। लेकिन अब टू के कनेक्शन कितने हो जाएंगे, वन, क्योंकि देखो टू का एक कनेक्शन थ्री अब रिड्यूस हो चुका है, तो टू का कनेक्शन कितना हो गया, वन। तो देखो जैसे किसी नोड का कनेक्शन वन हो रहा है आप उसको क्या करो, अपने क्यू में डाल दो। तो हमने क्या किया, टू को अपने हमारे क्यू में डाल दिया, क्योंकि अब ये हमारा अगला लीफ नोड बनने वाला है, ठीक है, क्योंकि जिसका भी कनेक्शन वन होगा वो आपका लीफ नोड है, ठीक है। अब इसके बाद क्यू में आपके कौन है, क्यू में आपके है फोर। अब आपने मीन्स फोर को लिया, आपने फोर को लिया, आप फोर फोर से डायरेक्टली कनेक्टेड नोड कौन था, फाइव। फोर को आपने रिमूव किया और डायरेक्टली कनेक्टेड नोड कौन था, फाइव, तो उसका कनेक्शन आप क्या करोगे, वन से रिड्यूस कर दो, क्योंकि पहले फाइव वन एंड फोर से कनेक्टेड था, अब फाइव किससे, अब फाइव ओनली फोर से कनेक्टेड है, अब फाइव ओनली वन से कनेक्टेड है, तो फाइव का भी कनेक्शन कितना हो गया, वन, तो फाइव भी आपके इसमें आ गया करके, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले आपने जब के is equal to one था तो आपने किसको किया, थ्री एंड फोर को आपके क्यू में डाल दिया, ठीक है। अब अभी भी आपको दो मीन्स एक और ऑपरेशन रिमेनिंग है, तो मीन्स थ्री एंड फोर को हटाने के बाद कोई और टॉप पे आने वाला है और आपको ऑपरेशन परफॉर्म करना है, तो फाइव एंड टू टॉप पे आया, तो आप आपके क्यू में क्या है, टू एंड फाइव आ चुके हैं। क्यू में आपके कौन है, टू एंड फाइव, ठीक है। तो क्यू में जो भी जो भी एलिमेंट्स आपके क्यू में आएंगे उसका मतलब क्या होगा कि वो भाई टॉप लेवल पे आ चुके हैं, मीन्स वो क्या है, लीफ नोड है। तो देखो टू एंड फाइव क्या थे, लीफ नोड, तो आ, तो मीन्स क्या होगा, ये आपके क्यू में आ गया। लेकिन आप के is equal to आपके पहले ऑपरेशन में क्या किया आपने, थ्री एंड फोर को क्यू में पुश किया था। K is equal to second operation के लिए आपने क्या किया था, टू एंड फाइव को क्यू में पुश कर दिया, तो मीन्स आपके k is equal to two operation आपके परफॉर्म हो चुके हैं। तो टू एंड फाइव जितने भी नोड्स आपके क्यू में आए वो क्या हुए, वो लीफ के पार्ट बन चुके हैं। तो देखो अब टू एंड फाइव थे तो इनको आपने हटा दिया। अब आपने टू एंड फाइव से जुड़े हुए नोड वन को आपने क्यू में पुश नहीं किया क्योंकि आपके दोनों ऑपरेशन खत्म हो चुके थे। पहले ऑपरेशन में आपने थ्री एंड फोर को आपके क्यू में पुश किया, अभी आपके ऑपरेशन बचा हुआ था तो आपने क्या किया, टू एंड फोर फाइव को भी आपके क्यू में पुश कर लिया, ठीक है। लेकिन अब आपके पास कोई ऑपरेशन परफॉर्म रिमेनिंग नहीं है, तो आपके पास कौन सा आ, बच गया, नोड वन बच गया। तो इन the last हम क्या करेंगे, हम अपने ट्रेवर्स करेंगे एक विजिटेड वेक्टर बना के जो जो भी नोड्स आपके क्यू में नहीं आए हैं वही वो आपकी लीफ नोड नहीं है। तो देखो वन आपका लीफ नोड नहीं है, तो मीन्स वन आपका आंसर हो गया करके, ठीक है। तो इसका कोड देखते हैं तो अपने को ज़्यादा बेटर अंडरस्टैंडिंग मिलेगी। सबसे पहले अपने ने क्या किया, अगर n equal to one होगा तो सी आउट जीरो कर दो, ये स्पेशल केस के लिए कि ये देखो अगर n equal to one होने वाला है, ठीक है, तो मीन्स आप उस पर ऑपरेशन परफॉर्म करोगे तो जीरो हो जाया करेगा, ठीक है। और आपका ऑपरेशन मिनिमम वन ऑपरेशन तो आपको परफॉर्म करना है, k is greater than equal to one, ठीक है। उसके बाद हमने क्या किया, ये हम ग्राफ या ट्री को स्टोर स्टोर करने के लिए हमने स्ट्रक्चर बनाया, फिर हमें काउंट वेक्टर बनाया। ये क्या करेगा, ये नंबर ऑफ कनेक्शंस को मेंटेन करेगा। I equal to one से लेकर less than equal to n minus one, n minus one edges थी, यू वी को आपने इंसर्ट किया, u dot push back v and v dot push back u, because Q undirected graph है। साथ ही हमने क्या किया, कनेक्शंस को इंक्रीमेंट कर दिया, यू के कनेक्शन को इंक्रीमेंट किया एंड we के कनेक्शन को इंक्रीमेंट किया, ठीक है। तो उसके बाद क्या किया, क्यू ले लिया हमने लेवल ऑर्डर ट्रेवर्सल के लिए और ये विजिटेड वेक्टर ले लिया। ये क्या ट्रैक करेंगे कि जो जो भी नोड्स हमारे क्यू के पार्ट बन चुके हैं वो क्या है, लीफ नोड बन चुके हैं, ठीक है। तो ये हमारे आ, इसके आ, ये हमारे क्या है, विजिटेड वेक्टर में ट्रैक करेंगे कि कौन कौन से नोड क्यू के पार्ट है। फिर I equal to one से लेकर लेस देन एन तक ट्रेवर्स किया, जिसका भी कनेक्शन वन है मीन्स वो क्या है, वो आपका लीफ नोड है। तो आप क्या करो, क्यू में पुश कर दो और उसका विजिटेड वन कर दो कि भाई ये हमारे क्यू में पार्ट हो चुका है। और देखो आपको एटलीस्ट वन ऑपरेशन तो आपको परफॉर्म करना ही था, तो इसलिए हमने ये ऑपरेशन को हमने यहाँ परफॉर्म कर लिया, ठीक है, ये हमने परफॉर्म कर लिया। उसका j equal to two से j less than equal to k तक अब जितने ऑपरेशन बचे हैं, तो पहला ऑपरेशन पहला ऑपरेशन तो आपने यही परफॉर्म कर लिया क्यू में पुश करके। अब जितने ऑपरेशन है उसके लिए क्या करो आप, S equal to queue dot size कर लेंगे और वाइल मीन्स जब तक क्यू के क्यू में एलिमेंट्स है आप क्या करो, उसको फ्रंट खोलो और क्यू से जितने भी डायरेक्टली कनेक्टेड एलिमेंट्स है ऑटो जी ऑफ टीपी उसके कनेक्शन को आप रिड्यूस कर लो। जैसे कि देखो पहले क्या था, थ्री एंड फोर, आपके नोट्स में कितने थ्री एंड फोर थे, तो पहले आपने थ्री को पॉप किया, उससे डायरेक्टली कनेक्टेड नोड्स थे उनके कनेक्शन को आप, उसके कनेक्शन को आपने रिड्यूस कर दिया। थ्री से डायरेक्टली कनेक्टेड कौन था, टू, उसके कनेक्शन को आपने रिड्यूस करके वन कर दिया, ठीक है। तो हम ये करेंगे उसके कनेक्शन को रिड्यूस करेंगे, अगर उसका कनेक्शन वन हो गया तो मीन्स ये अब आपका लीफ बनने वाला है। तो आप क्या करो, क्यू में उस नोड को पुश कर दो और साथ ही उसका विजिटेड वन कर दो कि भाई ये भी ये भी नोड आपके लीफ का पार्ट बन चुका है या फिर क्यू का पार्ट बन चुका है। क्यू में गया तो मीन्स वो लीफ का पार्ट बन चुका है, ठीक है। फिर आ, ये जितने जैसे ऑपरेशन परफॉर्म करें आप क्या करो, I equal to one से लेकर एन तक ट्रेवर्स करो। अगर किसी का भी विजिटेड जीरो है मीन्स वो आपके क्यू का पार्ट नहीं है। देखो कोई भी क्यू में पुश हुआ था तो आपने उसका विजिटेड वन किया था, क्यू में पुश होना मतलब लीफ नोड और वो उसका रिमूव होना करके, ठीक है। अगर visited I equal to zero तो आंसर प्लस प्लस कर दो, इन the last answer आप हैंडल कर दो, ठीक है। तो फ्रेंड्स आशा करता हूँ आपको यही इसका कोड था, आशा करता हूँ आपको इसका एक्सप्लेनेशन और कोड दोनों ही समझ में आ रहा हो। फिर भी अगर आपको दिक्कत है तो आप कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए, मैं जरूर उसका रिप्लाई करूंगा। फिर से मैं आपको बताना चाहूंगा, अगर आपने ट्री एंड ग्राफ नहीं पढ़ा तो आप जरूर पढ़ लो, क्योंकि अगर आप इस बार पढ़ोगे तो नेक्स्ट टाइम आप इसके क्वेश्चन को सॉल्व करोगे एंड आपका कॉन्फिडेंस बढ़ जाएगा करके, ठीक है। वीडियो पसंद आ रही है तो आप वीडियो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए। मेरे लिए कोई सजेशन हो तो मुझे जरूर बताइए करके। फ्रेंड्स बहुत बहुत thank you video देखने के लिए, जल्दी मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, bye bye, thank you.